कल खेले गए भारत के खिलाब मुकाबले में बांगलादेश की टीम को पांच रणों से हार का सामना करना पड़ा और उसी को लेकर एक बड़ा बयान आया है लेजेंड भारते टीम के पुर्वबले बास ओपना सबसे बहतरी इन डिस्ट्रक्टिव बैच्मेंड विरेंद सहवाग्टी का और उन्हें शाकेबल हसन को कुछ ऐसी बात कही है जो कि वाकई में शाकेबल हसन को सोच रहा थे आपको याद होगा कि मैंस से पहले बांगलाद जीटने के लिए नहीं है तो चांट वाकेबल हसन की पूर्ण बनेच्टेब बास आयों को चांट केबल हसन नहीं हूं को यानी विरेंड है जींटन को इतनी आच्छी बालेवाजी करने के लिए हुए उनका सन्काट देरे थे पटतावन प्तान आये लिए बाजी करने के लिए यानि कि शाकेबल हसन तो कम से कम उनको मेक्शूर करना चाहिए था कि जो एक ही कॉलाप्स चलना था बांगलादेश की लिए लगातार विकेट्स निकल रहे थे 98 पर 2 थे 105 पर उनके 5 निकल गए तो जब एक तरीके से कॉलाप्स कर रहे थे तब तो कप्तान को टिकर खेलना चाहिए था लेकिन एक ही ओवर में कप्तान भी आउट होगे शान्तों भी आउट हुए उसके बाद कप्तान भी गलत शॉट मार कर अपना विकेट दे कर चले गए और उन बिरेंदे सहवा का कहना है कि T20 फॉर्मेट में यह जरूर नहीं है कि 50-60 रन की पार्टनर्शिप से ही काम चलेगा अगर आपने 10 बॉल में 20 रन भी बना दे वो भी पार्टनर्शिप हो सकता है आपके लिए इंपक्त डाल दे लेकिर आप बल्ले से रन बनाओगे नहीं और यह उल जुलूल के जो बयान देते हैं उससे कम से कम बचना चाहिए उन्होंने सीधा शाकेवल असन को कहा है कि अगर आपको कप्तानी करनी है तो आप विराट कोली की तरह लंबी पारी खेल कर दिखाएं आप शुरू से लेकर आखरी तक टिक कर दिखाएं मैच को फिनिश करके दिखाएं और अपनी बल्लेबाजी पर ध्यान दे ना कि इस तरहीं के उल जुलूल बातों पर ध्यान दे जो उन्होंने का कि उल जुलूल की बयान देने से बेटर है कि अपने बल्लेबाजी और कप्टानी पर ध्यान दे क्या वो कप्टानी अच्छी नहीं कर रहे, क्या वो अच्छे बल्लेबाज नहीं आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दिजेगा